जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का हमारे चैनल अखंड ज्ञान में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हम सब साल के हर महीने में कोई ना कोई त्यौहार ज़रूर मनाते हैं। हर महीना अपने आप में खास और महत्वपूर्ण होता है। पर दोस्तों, Kartik माह की बात ही अलग होती है। Kartik माह माहों में सर्वश्रेष्ठ होता है। इस माह के हर दिन अपने आप में खास होते हैं और बहुत सारे त्यौहार हम सब इस माह में मनाते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु ने गीता में स्वयं कहा है, माहों में मैं Kartik माह हूँ। वैसे तो हर पूर्णिमा का दिन अपने आप में खास होता है, पर Kartik माह की पूर्णिमा की बात ही अलग होती है। एक तो भगवान नारायण का माह और फिर माता लक्ष्मी का सबसे प्रिय दिन पूर्णिमा। इन दोनों के संयोग से Kartik माह की पूर्णिमा बेहद खास पूर्णिमा मानी जाती है। बेहद खास और शुभ Kartik माह के पूर्णिमा का दिन सभी देवताओं के लिए भी आनंद देने वाला और उत्सव मनाने वाला होता है। इस दिन सारे देवता दीपावली मनाते हैं। इस दिन को देव दिवाली के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन चांद का प्रकाश बेहद खास होता है। हर किसी के जीवन में नई ऊर्जा, प्रकाश और रोशनी भरने वाला होता है। इसीलिए हमारे हिंदू धर्म में Kartik purnima को विशेष महत्व दिया गया है। इस वर्ष Kartik purnima 30 नवंबर को है। Kartik purnima के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का और स्नान करने के बाद दान करने का कई हजार गुना फल बतलाया गया है। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने Kartik purnima के दिन त्रिपुरासुर नाम के तीन असुर, दुराचारी, दुष्ट और अत्याचारी भाइयों का उनकी नगरियों के सहित अंत किया था, जिसके कारण देवता बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने भगवान शिव को त्रिपुरारी कहकर उनकी जय जयकार करने लगे, जिसके कारण उसी दिन से भगवान शिव का नाम त्रिपुरारी पड़ा और इसी कारण इस पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। तीनों दुराचारी असुरों का अंत होने के कारण ही सारे देवता बहुत ही प्रसन्न हुए और अपनी प्रसन्नता और खुशी के वशीभूत होकर दीप उत्सव मनाने लगे। चारों ओर खुशी, प्रसन्नता और शुभता के प्रकाश भरते हुए दीपावली मनाने लगे और उसी दिन से इस दिन को देव दिवाली मनाई जाने लगी और इस दिन को देव दिवाली के नाम से भी जाना जाने लगा। अगर आप सबकी कोई मनोकामना है तो आप दीपदान करके इस दिन आसानी से अपनी मनोकामना की पूर्ति कर सकते हैं।
इस दिन देवता प्रसन्न और वर मुद्रा में होते हैं। अगर आपकी कोई मनोकामना है तो आप इस दिन दीप दान करके आसानी से अपनी मनोकामना पूर्ति का वरदान भगवान से प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन देवता प्रसन्न और वर मुद्रा में होते हैं, जिसके कारण अपने सभी भक्तों की मनोकामनाओं को आसानी से और प्रसन्नता से पूर्ण कर देते हैं। इसलिए दोस्तों, इस दिन आप सब भी किसी भी मंदिर में या अपने घर के मंदिर में और घर के मुख्य दरवाजे पर दीप जरूर जलाएं। आपके ऐसा करने से आपके घर की खुशियां बनी रहेंगी, मान सम्मान, धन, सुख, वैभव और प्रसन्नता की कभी भी कोई कमी नहीं होगी और आपको और आपके परिवार के सभी सदस्यों को भगवान की कृपा जरूर प्राप्त होगी। जय त्रिपुरारी, जय भोलेनाथ, जय औघड़दानी। दोस्तों, आप सब भी कमेंट सेक्शन में जाकर एक बार जय त्रिपुरारी, जय भोलेनाथ पूर्ण भक्ति भाव के साथ जरूर लिखें। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अब तक आपने मेरे चैनल अखंड ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरे नए आने वाले वीडियो के अपडेट्स और नोटिफिकेशंस आसानी से मिल सके। एक बात और दोस्तों, यह सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। Thanks for watching.